नमस्कार दोस्तों, welcome to world affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. देखो, हाल ही में Turkey और चीन के रिलेशंस काफ़ी हद तक न्यूज़ में है। आपने ऐसे आर्टिकल भी पढ़े होंगे कि एक बार को जो Chinese embassy है Turkey में, इसकी पानी की सप्लाई काट दी गई मेयर द्वारा। Now reason क्या है, यहाँ पे हुआ क्या है, बार बार यहाँ पर जो चाइना के एम्बेसडर हैं टू Turkey, इनको सम्मन क्यों किया जा रहा है, और सबसे बड़ी बात जो ईस्ट तुर्किस्तान का कॉन्सेप्ट है ये क्या है और चाइना इसको लेकर इतना नर्वस क्यों है, डिस्कस करेंगे। बहुत कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा। So a lot to know, a lot to discuss as always. But before we begin, आप किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, चाहे UPSC, SSC, IIT, GATE, bank, any examination, यहाँ पे अपने एग्जाम पे क्लिक करो, गेट Subscription, और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं प्लस या आइकॉनिक कोर्स। आइकॉनिक कोर्स में देखो खास बात यहाँ पर यह है, आपको मिलेगा एक पर्सनल कोच। आपने कोर्स परचेज कर लिया, सारी क्लास आ गई, हिस्ट्री की क्लास, ज्योग्राफी की क्लास, मगर you need a mentor जो आपको डेडिकेशन दे कि पूरे 12 महीने आप प्रॉपरली कोर्स को फॉलो करें। तो ये आपको मिलेगा आइकॉनिक कोर्स में। और जो प्राइस यहाँ पे लिखा है आइकॉनिक कोर्स का, ये बहुत ज़्यादा है, ये पे मत कर देना। सिंपली यहाँ पर एक कोड यूज़ करो PD10 और आपको मिलेगा ten percent discount. So use the code PD10 and save money. Now जो ये टॉपिक है इसको प्रॉपरली समझने के लिए पहले आपको जानना होगा एथनिसिटी के बारे में। देखो, आपने काफ़ी बार सुना होगा पंजाबी के बारे में। पंजाबी अपने आप में सिर्फ एक भाषा ही नहीं है, ये एक एथनिसिटी भी है। पंजाबी आपको मिलेंगे पाकिस्तान में। जी हाँ, पाकिस्तान में पूरा एक प्रोविंस है पंजाब के नाम से। जैसे इंडिया में एक स्टेट है पंजाब, पाकिस्तान में भी एक पूरा प्रोविंस है पंजाब के नाम से। पाकिस्तान में भी पंजाबी रहते हैं, भारत में भी रहते हैं। तो ये हो गई एक एथनिसिटी। उसी तरीके से Turkey के जो लोग हैं ना, इनको हम कहते हैं टर्क्स, और इनकी भी अपने आप में एक एथनिसिटी है, इसका नाम है टर्किक पीपल। और ये लोग सिर्फ Turkey में नहीं है, ये आपको मिलेंगे सेंट्रल एशिया में, उसके अलावा कैस्पियन सी के आसपास। ये जो सारे देश आप देख रहे हो जहाँ पर कलर या तो डार्क ब्लू है या फिर लाइट ब्लू है, यहाँ पे आपको मिलेंगे टर्किक पीपल। इन लोगों की देखो हिस्ट्री काफ़ी हद तक सेम है, जो इनके पूर्वज थे वो काफ़ी हद तक सेम थे, कल्चर के हिसाब से काफ़ी हद तक सेम है, जो ये खाना खाते हैं बहुत हद तक सेम होता है ये। इवन जो इनकी भाषा है ना, वो आपको काफ़ी हद तक सेम मिलेगी। जो टर्किक भाषाएं हैं सेम आपको मिलेगी, चाहे आप कजाकिस्तान में हो या किर्गिस्तान में या फिर Turkey में हो। ना यहाँ पे आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है, तो मतलब आप कह सकते हैं जेनेटिकली आपस में कुछ सिमिलरिटीज़ हैं इनमें, पूर्वज एक समान थे, भाषा काफ़ी हद तक सेम है, मगर इंटरनेशनल लेवल पर ये इकट्ठा खड़े होते हैं। तो इसका आंसर है हाँ, बिल्कुल इकट्ठा खड़े होते हैं। और इन कंट्रीज़ का एक ग्रुप भी आपस में, इसका नाम है cooperation council of Turkic speaking states. इसमें अजरबैजान भी है, Turkey भी है, उसके अलावा उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, ये सब देश यहाँ पर शामिल हैं। और इन कंट्रीज़ का प्लान फ्यूचर में ये है कि एक बार को जो टर्किक लोग हैं ये इकट्ठा हो जाए, क्योंकि देखो टर्किक वर्ल्ड में आपस में एक दूसरे के लिए प्यार बहुत है, मैं आपको ये बता दूं, क्योंकि टर्किक लोग आपस में इतना जुड़ा महसूस करते हैं क्योंकि सिमिलैरिटीज़ बहुत सारी है। जो पंजाबीज़ है इस रीजन में आप अगर देखो तो एक यहाँ पर बड़ा इशू आता है रिलीजन का। जो ज़्यादातर आपको मिलेंगे पंजाबीज़ इंडिया में, ये होंगे या तो सिख या फिर हिंदू। जो पंजाबीज़ आपको मिलेंगे पाकिस्तान में, ये है मुस्लिम्स। और फिर पार्टीशन जो हुआ था 1947 में, उसका भी एक बहुत कड़वा इतिहास है। वेराज आप अगर टर्किक लोगों को देखोगे ना तो इनकी सिमिलैरिटीज़ बहुत सारी है, रिलीजन सेम है। आप अगर पांचों देशों को देखो, all five countries are Muslim majority countries. जो इनका कल्चर है ये काफ़ी हद तक सेम है, जो इनकी लुक्स है ये भी काफ़ी हद तक सेम है। तो इसलिए ये पांच देश ये भी डिस्कस कर चुके हैं कि एक दिन ये बनाएंगे United States of Turkic world. इसमें बात करते हैं कि आपस के जो ये रीजन है ना, इसको मर्ज कर देंगे और या तो यूरोपियन यूनियन का सिस्टम या फिर एक सिंगल कंट्री ही बना देंगे ऑफ तुर्किक पीपल। आपस में इनका इतना प्यार है। और हाँ, एग्जाम पर्सपेक्टिव से ये भी जान लो कि टर्किक काउंसिल का जो जनरल सेक्रेटेरिएट है, मतलब हेडक्वार्टर्स आप कह लीजिए, ये आपको मिलेगा इन इस्तानबुल। मोस्ट रिसेंटली इनका जो समिट है 2021 में, ये भी हुआ था इन टर्की। नाउ अभी के लिए तो हमने बात कर ली है मेन टर्किक पीपल के बारे में, मेन जो इनकी कंट्रीज हैं। उसके अलावा आप अगर देखो यहाँ पर चाइना का शिनजियांग रीजन, यहाँ पे आप देख पाओगे यह है शिनजियांग रीजन ऑफ चाइना। यहाँ पर जो लोग रहते हैं ना उइगुर, ये भी है टर्किक। एथनिकली जो यहाँ पर लोग रहते हैं चाइना में, ये काफ़ी हद तक जुड़े हुए हैं टर्की के साथ, अजरबैजान के साथ, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान के साथ। और ना सिर्फ एथनिकली, कल्चरली, इवन रिलीजन के हिसाब से ज़्यादातर जो उइगुर्स हैं ये मुस्लिम्स हैं। और जो टर्की के लोग हैं इनसे काफ़ी हद तक जुड़ा हुआ महसूस करते हैं। देखो टर्की में आप अगर नोटिस करोगे ना, कभी भी साउथ एशिया के इशू को लेकर कोई यहाँ पर प्रोटेस्ट नहीं होंगे कि बांग्लादेश में क्या जेनोसाइड हो रहा है, अफगानिस्तान में क्या हो रहा है, क्योंकि एथनिकली इनसे जुड़े हुए नहीं है ये, ठीक है। चाहे पाकिस्तानी जितना भी अपने आप को जोड़ना चाहे टर्की के साथ, टर्की के लोग पाकिस्तानी लोगों से इतना जुड़ा हुआ महसूस नहीं करते जितना महसूस करते हैं विद उइगुर्स या फिर बाकी जो आसपास के देश हैं इनके साथ। तो इसलिए आज के समय जो उइगुर मुस्लिम्स पे अत्याचार हो रहे हैं चाइना में, इसके अगेंस्ट सबसे ज़्यादा आवाज़ें उठ रही हैं टर्किक वर्ल्ड में, अजरबैजान में, टर्की में, आसपास के जो ये देश है, कजाकिस्तान में, किर्गिस्तान में। और यहाँ पे आप देख पाओगे आर्टिकल है, टर्की में बहुत सारे जो ह्यूमन राइट्स के ग्रुप्स हैं ना, ये रोज प्रोटेस्ट करते हैं चाइना की एम्बेसी के सामने, विरोध करते हैं चाइना का। इवन दो टर्की की जो गवर्नमेंट है जिसको लीड कर रहे हैं इनके प्रेसिडेंट एर्दोआन, ये काफ़ी हद तक चाइना के सामने झुके हुए, उनको लगता हो कि चाइना से काफ़ी फ़ायदा मिलेगा तो चाइना के अगेंस्ट कुछ बोलना नहीं चाहिए। जो आम आदमी है टर्की का, वो खड़ा है आज के सामने उइगुर मुस्लिम्स के साथ। और जो ये प्रेशर है आम आदमी का, ये एर्दोआन पर भी आ रहा है, क्योंकि एर्दोआन की जो पार्टी है टर्की में, ये आज के समय फेस कर रही है pressure from Turkish opposition. Turkey में डेमोक्रेसी है तो वहां पर भी है ऑपोजिशन पार्टीज जो चाहती है कि कल को वो पावर में आ जाए। तो आज के समय टर्की में जो ऑपोजिशन की पार्टीज हैं ये टारगेट करती है एर्दोगान को ये कहकर कि उइगुर मुस्लिम्स को लेकर आप इतने ज़रा चुप क्यों हैं, आप चाइना को चैलेंज क्यों नहीं करते, चाइना पे दबाव क्यों नहीं डालते।
जिस तरीके से पाकिस्तान का प्रोपेगेंडा आपने आगे बढ़ाया कश्मीर इशू को लेकर, वैसे ही आप उइगुर मुस्लिम्स के बारे में क्यों नहीं बोलते? तो इससे आप समझ गए होंगे कि turkey में उइगुर मुस्लिम्स को लेकर इतना प्यार क्यों है, क्यों वहाँ पे लोग इस टाइप के जो बैनर है ये उठा के घूमते हैं। और यहाँ पे आप देखोगे वहाँ पे आपको झंडे भी काफ़ी दिखेंगे इस टाइप के, ब्लू कलर का फ्लैग होगा और उसके ऊपर सेम जो turkey पे चांद सितारा है ये बना होगा। इसका क्या रीज़न है? देखो जो ये ब्लू फ्लैग है ना, ये है ईस्ट तुर्किस्तान का। ये एक बहुत ही पुराना कॉन्सेप्ट है जिसके अंडर जो उइगुर मुसलमान है चाइना के, ये चाहते हैं कि ये बनाए अपना खुद का देश जो होगा एक Muslim country only for Turkic people. और कल को अगर मान लीजिए ईस्ट तुर्किस्तान अलग होकर एक देश बनता है तो इसका नक्शा होगा कुछ हद तक ऐसा। और ये मैं आपको बता दूं, ईस्ट तुर्किस्तान के कॉन्सेप्ट को आज के समय बहुत सपोर्ट मिलती है नॉर्मल टर्किश नागरिक से। वहाँ पे सोशल मीडिया पे लोग पोस्ट शेयर करते हैं कि बिल्कुल ये कंट्री बनना चाहिए, चाइना अत्याचार कर रहा है उइगुर मुसलमानों पर। और कई लोग तो वहाँ पर ये भी चाहते हैं कि turkey की सरकार एक्चुअली फाइनेंस करे ईस्ट तुर्किस्तान के कॉन्सेप्ट को। तो अभी आजकल जो न्यूज़ चल रही है कि turkey की जो एम्बेसी है उसका पानी रोक दिया गया, ये इसी से रिलेटेड है। देखो हुआ यहाँ पर क्या है कि turkey में जो ऑपोजिशन पार्टी है उन, उनकी एक बहुत बड़ी नेता है मिराल अक्सेनर, इन्होंने बढ़ चढ़ के चाइना का क्रिटिसिज्म किया ट्विटर पे और ये कहा कि चाइना कर रहा है जेनोसाइड और चाइना पे डालना चाहिए प्रेशर। इसके रिस्पॉन्स में जो चाइना के एम्बेसडर हैं टू turkey, इन्होंने इनको धमकी दे दी। इन्होंने यहाँ पर यह कहा कि हम आपके खिलाफ एक्शन ले सकते हैं even though you are in Turkey, हमारे पास इन्फ्लुएंस इतना है, चाइना का इन्फ्लुएंस इतना है आज के समय कि आप ये बात बोल के बच नहीं पाएंगी, हम आपके खिलाफ एक्शन लेंगे। तो जैसे ही चाइना के एम्बेसडर ने ये कह दिया तो उसके बाद turkey के जो पॉलिटिशियन है, जो मेयर है यहाँ पे, इन्होंने ये कहा कि देखिए आपकी जो एम्बेसी है उसका हम पानी काट रहे हैं in retaliation to your threats. आपको काफ़ी फ्रीडम है turkey में, मगर आप हमारे पॉलिटिशियंस को धमकी नहीं देंगे, हमारे यहाँ फ्रीडम ऑफ स्पीच है। ये सिंपली यहाँ पर यही कह रही है कि जेनोसाइड के अगेंस्ट है, आप इनकी स्टेटमेंट को लेकर इनको ओपनली पर्सनल लेवल पर धमकी नहीं दे सकते। तो यही इशू यहाँ पे आज के समय है। और इससे यह अज्यूम मत कर लेना कि turkey की जो सेंट्रल गवर्नमेंट है जिसको लीड कर रहे हैं एर्दोआन, इन्होंने रिलेशन खराब करे हैं चाइना के साथ। एर्दोआन की जो पोजीशन है उइगुर मुस्लिम्स को लेकर वो काफ़ी हद तक इमरान खान जैसी ही है। वो मानते हैं कि चाइना से पैसा आ रहा है तो क्यों उइगुर मुस्लिम का जो इशू है ये हम रेज करें। मगर देखना यहाँ पर यह होगा कि कब तक turkey की सरकार अपने ही लोगों की जो आवाज़ है इसको नहीं सुनेगी। पॉसिबिलिटी ये है कि बहुत ही जल्द ये कुछ लोकल इलेक्शन हार जाएं और फिर अपने आप turkey की जो केंद्र सरकार है वो इस बात को समझ पाए कि इनको बहुत ही जल्द इंटरनेशनल लेवल पर चाइना की निंदा करनी होगी, नहीं तो बहुत ही जल्द एर्दोआन जो मेन इलेक्शन होते हैं turkey के प्रेसिडेंट की पोस्ट के लिए ये भी हार सकते हैं। खैर अब यहाँ पे आप यही पूछेंगे कि जो Chinese embassy है वहाँ पे उनकी Water Supply काट दी गई, तो चाइना की तरफ से कोई आर्टिकल नहीं आया ग्लोबल टाइम्स से, तो बिल्कुल आर्टिकल आएगा। और जो चाइना का ऑफिशियल स्टेट मीडिया है, जो इनका सरकारी मीडिया है, इन्होंने यहाँ पर यह कहा है कि turkey को हम अभी भी अर्ज करेंगे कि विजिलेंट रहिए और जो भी एंटी चाइना आतंकवादी हैं उनके खिलाफ एक्शन लीजिए और जो भी राष्ट्रवादी नेता हैं आपके देश में उनको भी कंट्रोल में रखिए।
आगे ये ये भी ऐड करते हैं कि अभी जो रिसेंट इवेंट्स हुए हैं इससे ओवरऑल ankara और beijing मतलब turkey और चाइना के रिलेशंस खराब नहीं होने वाले, मगर turkey को कुछ स्टेप्स उठाने होंगे। चाइना टॉलरेट नहीं करेगा कि एंटी चाइना स्टेटमेंट्स दी जाए, चाइना को तोड़ने की स्टेटमेंट्स दी जाए turkey में। तो क्वेश्चन यहाँ पर यही आता है कि turkey की government in the future China के अगेंस्ट कुछ बोलेगी या नहीं, और अगर बोलती है तो चाइना का रिएक्शन यहाँ पे क्या होगा, और इवेंचुअली इससे प्रेशर आएगा सिर्फ एक देश पर, पाकिस्तान पर, कि यहाँ पे इस इशू को लेकर वो क्या चाइना के साथ खड़े होते हैं या फिर turkey के साथ। ये काफ़ी मुश्किल निर्णय होगा फॉर पाकिस्तान। खैर, उम्मीद करता हूँ ये जो टॉपिक है क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा, काफ़ी कुछ यहाँ पे आपको जानने को भी मिला होगा। Thank you for listening and as always God bless you all.